हेलो दोस्तों, ये है Hero की H F Deluxe B S six self start I three S model. H F Deluxe I three S model में आपको क्या क्या फीचर्स मिलते हैं, Mileage कितना देती है, ऑन रोड कीमत कितनी है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक पूरा ज़रूर देखना। दोस्तों अब मैं आपको इसके कलर दिखा देता हूं। तो ये है दोस्तों इसका heavy grey with black colour जो आप देख रहे हो, और ये है दोस्तों इसका रेड कलर, और दोस्तों ये है इसका ब्लैक विद पर्पल कलर, और ये है इसका heavy grey with green colour. तो सबसे पहले इसके फ्रंट प्रोफाइल से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आपको ब्लैक कलर का ग्लॉसी फिनिश में वाइजर मिल जाता है, जिसके ऊपर Hero का थ्री में लोगो दिया गया है, और इसके साइड में आपको सिल्वर कलर के ग्राफिक्स मिल जाते हैं, और यहाँ पर आपको नॉर्मल बल्ब के साथ नॉन फ्लेक्सिबल इंडिकेटर मिल जाते हैं, और यहाँ पर आपको नॉर्मल हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती है, जिसके अंदर 35 वाट का बल्ब देखने को मिल जाता है, और यहाँ पर आपको ग्लॉसी फिनिश में मडगार्ड मिल जाता है फ्रंट वाला। अब आप इसके साइड की तरफ से देखोगे तो यहाँ पर आपको एक आईबीएस का लोगो भी मिल जाता है देखने को, और यहाँ पर आपको रिफ्लेक्टर मिल जाता है। अब इसके फ्रंट के टायर के साइज की बात करें तो यहाँ पर आपको दो पचहत्तर अठारह का टायर साइज मिल जाता है। इसमें आपको सीएट कंपनी के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं, और यहाँ पर आपको इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है। इसकी फ्रंट और रियर की दोनों ब्रेक एक साथ काम करती हैं, और इसके फ्रंट में आपको मिल जाते हैं telescopic hydraulic shock absorber type के सस्पेंशन। अब आप इसकी साइड प्रोफाइल की तरफ देखोगे तो इसकी नीचे की साइड से जो थीम है वो पूरी की पूरी सिल्वर फिनिश में दी गई है, और इसकी जो ग्राफिक्स और स्टिकर है वो टोटली चेंज हो चुके हैं दोस्तों, जैसा कि ये बी एस सिक्स में अपडेट हुई थी तब से। और यहाँ पर आपको इसके फ्यूल टैंक पर मिल जाता है Hero का स्टिकर, और यहाँ पर आपको सिल्वर और डार्क ग्रे कलर के ग्राफिक्स मिल जाते हैं इसके फ्यूल टैंक के ऊपर। और इसके पैनल पर भी आपको जो है hf deluxe की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है, और नीचे आपको i3s का लोगो देखने को मिल जाता है। और दोस्तों इसके फ्यूल टैंक में नाइन पॉइंट सिक्स लीटर की कैपेसिटी मिल जाती है। और इसकी सीट की बात करें तो यहाँ पर आपको एक अच्छी खासी सीट देखने को मिल जाती है। इसकी कुशनिंग भी काफ़ी ठीक ठाक है, और इसके रियर की साइड में आपको मिल जाता है एक सिल्वर फिनिश के साथ ग्रैब हैंडल। अब आप इसको पीछे की तरफ से देखोगे तो यहाँ पर आपको कोई भी बदलाव देखने को नजर नहीं आएगा। और यहाँ पर इसकी टेल लैम्प के ऊपर आपको Hero का लोगो मिल जाता है, और इसकी टेल लैम्प में आपको जो है नॉर्मल बल्ब देखने को मिल जाएंगे, और साइड में आपको जो है शार्प टाइप के इंडिकेटर देखने को मिल जाएंगे, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हो। अब दोस्तों मैं ले चलता हूँ आपको इसके दूसरी साइड में, तो यहाँ से आप इसकी साइड प्रोफाइल को देख सकते हो। इसकी जो लुकिंग है वो काफ़ी अट्रैक्टिव लग रही है इसके ग्राफिक्स के हिसाब से। और इसके रियर वाले टायर के साइज की बात करें तो यहाँ भी आपको दो पचहत्तर अठारह का टायर साइज मिल जाता है। इसमें आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं सीएट कंपनी के। इसमें सिल्वर फिनिश के साथ एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं। और इसके रियर वाले सस्पेंशन की बात करें तो इसमें आपको two step adjustable hydraulic shock absorber type के सस्पेंशन मिल जाते हैं, जिनको आप अपने वेट के हिसाब से एडजस्ट भी कर सकते हो। अब दोस्तों आप इसके एग्जॉस्ट को देखोगे तो काफ़ी शानदार यहाँ पर आपको एग्जॉस्ट मिल जाता है, जिसके ऊपर आपको एक लंबी सी क्रोम की प्लेट देखने को मिल जाएगी, जो कि इसके लुकिंग को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव बना रही है। और इसके बैटरी पैनल पर देखोगे तो यहाँ भी आपको hf deluxe और i3s की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। अब इसके टूल बॉक्स की तरफ देखोगे तो यहाँ पर आपको पावर स्टार्ट का स्टिकर मिल जाता है, और programmed F I fuel injection system का लोगो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है।
और इसके नीचे की साइड में यहाँ पर आपको जो है ब्रेक पैड दिया गया है और जो कि फुली क्रोम फिनिश में दिया गया है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। और यहाँ से आप इसको जो है किक और सेल्फ का ऑप्शन भी मिल जाता है और इसके एग्जॉस्ट पे आपको कैटेलिटिक कन्वर्टर देखने को मिल जाता है, जिसके ऊपर आपको क्रोम की प्लेट भी दी गई है और यहाँ पर आपको ऑक्सीजन सेंसर और स्पार्क प्लग देखने को मिल जाएगा दोस्तों। इसके इंजन और पावर की बात करें तो इसमें आपको मिल जाता है 97.2 सीसी का air cooled four stroke single cylinder O S C B S six compliant का इंजन, जो आपको मैक्सिमम पावर देता है 8.02 पीएस की 8000 आरपीएम पर और मैक्सिमम टॉर्क देता है 8.05 एनएम का 6000 आरपीएम पर। इसके फ्यूल टैंक की कैपेसिटी है 9.6 लीटर और यहाँ पर आपको दोस्तों मिल जाता है एक क्रैश गार्ड जो कि फुली क्रोम फिनिश का दिया गया है। अब मैं दोस्तों आपको ले चलता हूँ इसके दूसरी साइड में, तो यहाँ से आप इसके इंजन को देखोगे तो यहाँ पर आपको जो है बी एस सिक्स कंप्लाइंट का एफ आई टेक्नोलॉजी वाला इंजन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको पावर स्टार्ट प्रोग्रामेड एफ आई की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और इसके इंजन के ऊपर भी आपको जो है Hero की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। और इसके इंजन के हेड पे दिया गया है एक सेंसर और यहाँ पर आपको जो है फोर गियर का मैनुअल सेटअप देखने को मिल जाएगा, जैसा कि इसमें चार गियर आते हैं। और यहाँ पर आपको साइड स्टैंड और मैन स्टैंड और इसमें आपको एक सौ पैंसठ एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। और यहाँ पर इसके साइड स्टैंड पर देखोगे तो यहाँ पर आपको एक सेंसर देखने को मिल जाएगा। और इसके चैनसेट कवर की बात करें तो यहाँ पर आपको फुली प्लास्टिक का चैनसेट कवर देखने को मिल जाता है और साइड में आपको एक साड़ी गार्ड भी देखने को मिल जाता है जो कि अभी असेंबल नहीं है। और दोस्तों जैसा कि ये एफ आई टेक्नोलॉजी वाली बाइक है तो इसमें आपको दो से तीन लीटर पेट्रोल आराम से रिजर्व करके रखना पड़ेगा। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपकी जो है फ्यूल पंप मोटर ख़राब हो सकती है और आपको भारी नुकसान हो सकता है। तो अब हम बात कर लेते हैं इसके मीटर कंसोल की। तो यहाँ पर आपको फुली एनालॉग टाइप का ओडोमीटर और स्पीडोमीटर देखने को मिल जाता है। जैसा कि मैंने इसकी चाबी को ऑन कर दिया तो यहाँ पर आपको स्पीड देखने को मिल जाती है, यहाँ पर आपको फ्यूल का मीटर मिल जाता है सेपरेट और यहाँ पर आपको साइड स्टैंड इंडिकेशन लाइट और यहाँ पर आपको i3s की इंडिकेशन लाइट देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको न्यूट्रल लाइट गियर की, यहाँ पर आपको इंजन माल फंक्शन लाइट और मैन हेडलाइट इंडिकेशन लाइट और टर्न सिग्नल लाइट देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको क्रोम फिनिश में हैंडल बार रोड मिल जाती है। और यहाँ पर इसके स्विचेस की बात करें तो यहाँ पर आप इसके स्विचेस देख सकते हो। यहाँ पर आपको जो है पासिंग का स्विच नहीं मिलता है। यहाँ पर आपको जो है low beam high beam switch और इंडिकेटर स्विच और हॉर्न का स्विच मिल जाता है। अब इसके दूसरी साइड में यहाँ पर चलें तो यहाँ पर भी आपको जो है i3s का स्विच देखने को मिल जाता है, जैसा कि ये i3s technology वाली बाइक है। और नीचे आपको जो है सेल्फ का स्विच देखने को मिल जाता है और इसमें आपको जो है साइड मिरर वही पुराने वाले मिलते हैं जो आपको पहले मिलते थे। इसके Mileage की बात करें तो इसमें आपको 70 से 75 किलोमीटर पर लीटर का आसानी से Mileage मिल जाता है। अगर आप इसको 40 से 50 की स्पीड में मेंटेन करके चलाते हो तो दोस्तों इकोनॉमी जोन में चलाते हो तो आप इस बाइक से ज़्यादा से ज़्यादा Mileage ले सकते हो। अब मैं इसके प्राइस की बात करूँ तो H F deluxe I three S model self start variant को अगर आप परचेज करते हो तो इसका एक्सशोरूम प्राइस है तिरसठ हज़ार तीन सौ पच्चीस रुपये, इंश्योरेंस का है पाँच हज़ार तीन सौ चालीस रुपये, ये रजिस्ट्रेशन का है नौ हज़ार तीन सौ छत्तीस रुपये, गुड लीव का है तीन सौ निन्यानवे रुपये और इसका टोटल ऑन रोड प्राइस है अठहत्तर हज़ार चार सौ रुपये, seventy eight thousand four hundred rupees. ये ऑन रोड प्राइस मैंने आपको बताया है Cynosure Hero Madhyamgram Kolkata showroom का। शोरूम की सारी डिटेल आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, सो आप शोरूम से कांटेक्ट कर सकते हो। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें। आप भी अगर अपने शहर का hf deluxe की ऑन रोड कीमत जानना चाहते हैं तो आप कमेंट कर देना, मैं आपको इसकी ऑन रोड कीमत आपको रिप्लाई करके बता दूंगा। अगर वीडियो दोस्तों अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। अगर आपके मन में कोई डाउट है या कोई सवाल है इस वीडियो से रिलेटेड तो आप मेरे को कमेंट कर देना, आपको रिप्लाई मैं कर दूंगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और प्रेस कर देना बेल आइकन को। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।